इन गर्मियों में हेवी मॉइस्चराइज़र और क्रीम अप्लाई करना छोड़ दीजिए और अप्लाई कीजिए इस रोज़ जेल को। इसको अप्लाई करने से कोई चिपचिपापन भी नहीं लगेगा, नॉर्मल स्किन लगेगा, एक स्किन टेक्सचर भी बहुत इम्प्रूव होगा। इस होममेड जेल को अप्लाई करने से आपका स्किन में एक ग्लो दिखेगा, Pinkish ग्लो एंड स्किन को टाइट करता है एंड स्किन में जो भी प्रॉब्लम होता है सब प्रॉब्लम को रिड्यूस करता है। इसके लिए चाहिए लेमन का पील। लेमन का जो जूस है उसको निकाल के पील सिर्फ यूज करना है एंड उसको पानी में बॉयल करना है अच्छे से। फिर उसके बाद इधर ऐड होगा ड्राई रोज़ पेटल। आपके पास अगर फ्रेश पेटल्स होगा तो भी अच्छा है। तो ड्राई रोज़ पेटल देने के बाद इसको बॉयल नहीं करना है, इसको 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। जब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा तब इसको एक ग्राइंडर में लेके इसको अच्छे से बारीक तरीके से पूरा ग्राइंड करना है। ग्राइंड करने के बाद इसका पूरा पेस्ट निकल के आएगा। ग्राइंड करने के टाइम पे कोई भी पानी ऐड नहीं होगा। इसके बाद इसको स्ट्रेनर में लेके अच्छे से इसका जो जूस है उसको निकाल लेना है। इस पेस्ट को आप अप्लाई करने से आपका जो सनबर्न है, स्किन टेक्सचर, Pigmentation, ओपन जो पोर्स है सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। ये इतना फ़ायदा है इस जूस का। इसमें ऐड होगा फिर एलोवेरा जेल और ऐड होगा सिर्फ एक विटामिन ई कैप्सूल्स। इसको अच्छे से मिक्स करना है। रोज़ वाटर जो है, मतलब जो जूस है उसके साथ मिक्स करना है अच्छे से एंड एक पेस्ट बनाना है, एक थिक पेस्ट एलोवेरा का तैयार हो गया है। इस क्रीम को अप्लाई करने से फेस पे कोई भी चिपचिपापन नहीं लगेगा। फेस को अच्छे से वॉश करने के बाद आपको टोनर अप्लाई करने का भी ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट आप इसको अप्लाई कीजिए अच्छे से, डे में और नाइट में दोनों टाइम यूज कीजिए और अच्छे से मसाज कीजिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक टाटा।